Welcome my dear rockers, आज हम देखने वाले हैं एक्स्ट्राऑर्डिनरी अटॉर्नी वू के थर्टींथ और फोर्टीन्थ एपिसोड को। अगर आपने इससे पहले के एपिसोड्स को नहीं देखा है तो वीडियो को अच्छे से समझने के लिए उन्हें जरूर देखना। एपिसोड थर्टीन की शुरुआत में हम देखते हैं कि यंगू अपने फादर के रेस्टोरेंट में बैठी हुई ब्रेकफास्ट कर रही है। तभी वहां पर उसकी पड़ोसी आती है जो कि अपने फादर किम को भी साथ लेकर आई है। वो अटॉर्नी यंगू से मिलने के लिए आए होते हैं क्योंकि उन्हें एक मंदिर के ऊपर केस करना है। अब ग्वेंगो उन दोनों को बैठाता है और यंगू से उनका इंट्रो करवाता है। फिर मिस्टर किम की बेटी बताती है कि मेरे फादर कुछ दिनों पहले अपने नए घर में शिफ्ट हुए थे, इसलिए मैं अपने फादर से मिलने के लिए उनके घर पर गई थी। वहां जाने के बाद जब मैं अपने फादर के साथ घूमने निकली तभी एक लड़का हमारे सामने आया जो मंदिर के नाम पर फीस लेने लगा। हमें तो मंदिर भी नहीं जाना था, लेकिन फिर भी उसने जबरदस्ती हमसे फीस कलेक्ट कर ली। अब मिस्टर किम कहता है कि बेवजह और जबरदस्ती फी कलेक्ट करने के लिए मैं वेंगजिसिया मंदिर पर केस करना चाहता हूँ। फिर यंगू के पूछने पर वो बताता है कि मैंने मंदिर के नाम पर तीन हजार येन की फीस दी है जो कि मुझसे जबरदस्ती ली गई। यंगू बताती है कि देखिए, अगर आप मंदिर के ऊपर केस करेंगे तो उसमें तीन हजार येन से भी ज्यादा लग जाएंगे। लेकिन मिस्टर किम कहते हैं मुझे तो केस करना है क्योंकि इसमें मेरे मॉरल्स की बात है। इसके बाद यंगू के पूछने पर मिस्टर किम की बेटी बताती है कि ये मंदिर जीजू आइलैंड पर है। ये सुनकर यंगू एकदम खुश हो जाती है और उन्हें जीजू आइलैंड की खूबसूरती के बारे में बताते हुए कहती है इस आइलैंड पर बहुत सारे डॉल्फिन्स को रिलीज किया गया था। अगले सीन में हम देखते हैं कि जंग डॉक्टर से मिलने के लिए हॉस्पिटल आया है क्योंकि लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि उसको खांसते हुए खून निकला था। जब उसकी टर्न आती है तो वो डॉक्टर के कैबिन में जाता है। फिर हॉस्पिटल से आने के बाद वो ऑफिस जाता है जहां जुनो, सुयोन और मिन्हो मीटिंग के लिए उनका इंतजार कर रहे होते हैं। थोड़ी देर के बाद यंगू भी आ जाती है। वो बहुत ज्यादा एक्साइटेड है। यंगू अटर्नी जंग से बिजनेस ट्रिप पर जीजू आइलैंड की परमिशन मांगती है। फिर जंग के पूछने पर वो उसे केस के बारे में बताती है जिसको जंग परमिशन दे देते हैं। फिर उनके साथ जुनो भी आता है और सभी खुश हो जाते हैं क्योंकि उन्हें इतनी खूबसूरत जगह जाने का मौका मिल रहा है। इसके बाद लंच टाइम में जब जुनो और यंगू एक साथ बैठकर लंच कर रहे होते हैं तब यंगू हमेशा की तरह वेल्स की बातें करना शुरू कर देती है। जुनो उसे रोकता हुआ कहता है कि कल वाली बात के लिए नाराज हूँ क्योंकि तुमने कहा था कि हम दोनों डेट नहीं कर रहे हैं। इस पर यंगू उससे माफी मांगती है। फिर जुनो कहता है कि जीजू आइलैंड पर मेरी सिस्टर और ब्रदर इन लॉ रहते हैं, मैं उनसे बहुत समय से मिला भी नहीं, इसलिए जब मैं उनसे मिलने वहां जाऊंगा तो तुम भी मेरे साथ चलोगी। इसके बाद देखते हैं कि जंग इस ट्रिप के लिए अप्रूवल लेने के लिए सीईओ हैन के पास जाता है और हैन भी उन्हें ट्रिप पर जाने की परमिशन दे देती है और इस ट्रिप के सक्सेसफुल होने की बेस्ट विशेष भी देती है। रात में यंगू जब ग्यूरामी और हेरी के रेस्टोरेंट में होती है तो वो उसे जुनो के बारे में बताते हुए जीजू आइलैंड पर जाने के बाद भी बताती। ग्यूरामी कहती है कि तुम्हें अपनी फ्यूचर सिस्टर इन लॉ के साथ बहुत अच्छे बिहेवियर से पेश आना होगा और उनके दिए हुए खाने की तारीफ करनी होगी। जीजू आइलैंड की बात सुनकर ग्यूरामी और हैरी बहुत ही एक्साइटेड हो जाते हैं और वो यंगू के साथ जाने का प्लान बनाते हैं। अगले दिन सभी ट्रिप पर जाने के लिए एयरपोर्ट आते हैं जहां जुनो और यंग मोबाइल में वेल्स की वीडियो देख रहे होते हैं और एक क्विज भी खेलते हैं। तभी वहां पर अटॉर्नी जंग आते हैं और इन्होंने इस बार सबसे डिफरेंट कपड़े पहने हुए हैं। सभी जंग के इस बीच वाली आउटफिट को देखकर काफी शौक होते हैं। फिर वहां ग्यूरामी और हैरी भी आते हैं।
जंग उन्हें भी साथ चलने की परमिशन दे देता है। इसके बाद सभी फ्लाइट में जाते हैं, जहां मिन्हू सामान रखने में सुयोन की मदद करता है। इससे सुयोन थोड़ी इंप्रेस हो जाती है। ये यंगू की पहली फ्लाइट होती है, इसलिए वो काफी एक्साइटेड है और थोड़ा नर्वस भी। फिर जेजू आइलैंड पर पहुंचने पर सभी कार रेंट के लिए जाते हैं, जहां जुनो ने एक नॉर्मल कार बुक की होती है। वहीं हैरी ने एक ओपन स्पोर्ट कार बुक की होती है, जिसे देखकर जंग अपना सामान जुनो को देकर हैरी की कार में बैठ जाता है। अब जुनो की कार में सभी अपना काम कर रहे होते हैं। वहीं हैरी की कार में जंग और ग्यूरामी काफी इंजॉय करते हैं। रास्ते में जंग की आंखों में आंसू आने लगते हैं। वेल, फिर इनकी कार मंदिर के टोल बूथ पर पहुंचती है, जहां उनसे एक आदमी आगे जाने के लिए जबरदस्ती फी कलेक्ट करता है। सुयोन पीछे बैठी हुई अपने कैमरे से सारी चीजें रिकॉर्ड कर रही होती है। जब वो आदमी कैमरे को देखता है तो वो उसे छीनने की कोशिश करता है, लेकिन इस पर मिन्हू उसे बचा लेता है। इसके बाद सभी जंग की फेवरेट नूडल शॉप पर जाते हैं, लेकिन वो अब बंद हो चुकी है। अब अगले दिन जब ट्रायल शुरू होता है तो दोनों टीम के बीच आर्ग्यूमेंट होती है, लेकिन सबूत की कमी की वजह से जज उन्हें अगली हियरिंग की तारीख देते हैं। ट्रायल खत्म होने के बाद मंदिर में एक मॉन्क जज के पास आकर उन्हें बार बार मंदिर विजिट करने के लिए कहता है। फिर जंग इस बात से एग्री कर कर उनके साथ मंदिर चला जाता है, जहां उन सभी को प्रेयर करनी पड़ती है। मंदिर में बैल की आवाज को सुनकर यूरामी तो डांस करने लगती है और वहां पर एक मॉन्क उसको देखकर हंसने लगता है। अगले सीन में देखते हैं कि प्रेयर खत्म होने के बाद एक मॉन्क उन्हें बताता है कि इस आइलैंड पर हाईवे बनने की वजह से बहुत सारे पेड़ों को काटा गया, जिससे सभी जंगली जानवर हाईवे पर आ गए और अब आए दिन किसी न किसी जानवर का एक्सीडेंट हो जाता है और उनकी मौत हो जाती है। फिर मॉन्क उन्हें बुद्धा की एक पुरानी मूर्ति के बारे में बताता है, जिसे वो साल में सिर्फ एक बार ही पूजा करने के लिए बाहर निकालते हैं। अब रात में सभी अटर्नी रेस्ट रूम में इस केस के ऊपर काम कर रहे होते हैं, सभी अपनी अपनी सोच बता रहे होते हैं। तभी जंग अपने कमरे से बाहर आकर अपना लैपटॉप बंद करके कहता है कि आज हमारा इस आइलैंड पर पहला दिन है, इसलिए हमें एंजॉय करना चाहिए। फिर मिन्हू और सुयोन सभी के लिए ड्रिंक्स लेकर बाहर जाते हैं, जहां सुयोन मिन्हू से बातें करते हुए उसकी तरफ अट्रैक्ट होने लगती है। रास्ते में मिन्हू जब अपने घर वालों से फोन पर बात करता है तो सुयोन को पता चलता है कि वो अपने घर में अकेला ही कमाने वाला है और उसके ऊपर बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं। इसके बाद मिन्हू कहता है कि अब तुम्हें समझ में आया मैं इतना ज्यादा कॉम्पिटिटिव क्यों हूँ, क्योंकि मुझे हर चीज खुद से करनी पड़ रही है। ये सुनने के बाद सुयोन भी थोड़ा उदास हो जाती है। फिर जब वो रेस्टोरेंट में जाते हैं तो सुयोन पूछती है क्या बातें चल रही है, तो यंगो बताती है कि जंग ने बताया उनकी वाइफ कैसे उन्हें छोड़कर चली गई। अब जंग बताता है कि मैं हनीमून पर अपनी वाइफ के साथ इसी आइलैंड पर यानी कि जेजू आइलैंड पर आया था, लेकिन उस समय मुझे बहुत ज्यादा ऑफिस का काम करना पड़ता था, इसी वजह से मैं अपनी वाइफ को टाइम नहीं दे पाया और उसकी वजह से मेरी लाइफ में प्रॉब्लम शुरू हो गई। आज से आठ साल पहले मेरी वाइफ मुझे डाइवोर्स देकर चली गई। अब ये बातें सुनकर सभी उदास हो जाते हैं। फिर रात को जब सब सो रहे होते हैं तो यंगू सुयोन के साथ बातें करती है। तब वो देखते हैं कि जंग रेस्टरूम से बाहर अपने पेट को पकड़कर बैठा हुआ है। यंगू उसे पूछने के लिए बाहर जाना चाहती है, लेकिन सुयोन उसे मना कर देती है। अब अगले दिन जुन्हो और यंगू डॉल्फिन्स को देखने के लिए बीच पर जाते हैं, लेकिन उन्हें एक भी डॉल्फिन दिखाई नहीं देती। इससे यंगू थोड़ा निराश हो जाती है कि मुझे डॉल्फिन नहीं दिखाई दे रही। इसके बाद दोनों मिलकर जंगू की बहन सिन के घर जाते हैं, जहां सिन और उसका हस्बैंड यंगू को देखकर बिल्कुल हैरान रह जाते हैं। फिर सभी लंच करते हैं और यंगू को खाना पसंद नहीं आता, लेकिन फिर भी वो उसको खाती है और सभी को उसके चेहरे से साफ साफ दिख रहा है कि उसे खाना अच्छा नहीं लगा। इसके बाद जब यंगू बाथरूम के लिए अंदर जाती है तब सिन जुनो को कहती है कि तुम दोनों एक दूसरे के लिए नहीं बने हो और कभी भी इस लड़की को हमारे पेरेंट्स से मत मिलवाना, क्योंकि वो इसे कभी एक्सेप्ट नहीं करेंगे। फिर जुनो उन्हें समझाने की पूरी कोशिश करता है, लेकिन वो नहीं मानते। उधर यंगू भी इनकी सारी बातें सुन लेती है। अगले सीन में हम केस का नेक्स्ट ट्रायल देखते हैं, जहां आर्ग्यूमेंट के बीच जंग का पेट बहुत ज्यादा दर्द करने लगता है और वो जैसे ही खड़ा होने लगता है बेचारा गिर जाता है। ये देखकर वहां पर सभी काफी परेशान होते हैं और तुरंत एम्बुलेंस बुलाई जाती है। इसके साथ ही ये एपिसोड खत्म होता है। एपिसोड 14 की शुरुआत में पता चलता है कि जंग को स्टमक कैंसर है और वो अभी फोर्थ स्टेज पर है। सभी अटर्नीज को जब ये पता चलता है तो वो इस बात से बिल्कुल शॉक्ड हो जाते हैं। फिर वो जंग को रेस्ट करने और खाना खाने के लिए कहते हैं। जंग कहता है कि मैं कुछ भी खाना नहीं चाहता। यंगू भी कहती है कि अगर आपको जेजू आइलैंड वाले नूडल्स मिले तो क्या आप उसे भी नहीं खाएंगे। जंग कहता है कि वो शॉप तो बंद हो चुकी है, लेकिन इस पर यंगू कहती है कि उस शॉप के मालिक को ढूंढना होगा, क्योंकि अगर आप कैंसर की वजह से मर गए तो आपकी आखिरी इच्छा अधूरी रह जाएगी। जंग कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं होगा और तुम सभी को मेरी टेंशन छोड़कर इस केस पर ध्यान देना चाहिए। फिर सभी हॉस्पिटल के बाहर आकर उस नूडल शॉप के मालिक को ढूंढने के लिए दो टीम में बंट जाते हैं। असल में जिस नूडल शॉप को ये ढूंढ रहे हैं उसका नाम योनबो शॉप होता है, लेकिन यंग और जुनो होम्बो नूडल शॉप पर जाकर योनबो नूडल शॉप के बारे में पूछते हैं तो उस शॉप का मैनेजर योनबो नूडल्स की बहुत बुराई करता हुआ कहता है कि उन्होंने हमारे शॉप की रेसिपी को कॉपी किया है। अब इसकी बातें सुनकर वहां का एक शेफ काफी गुस्सा होता है, जिसे जुनो देख लेता है। दूसरी तरफ मिनो और सुयोन लोकल लोगों से इस शॉप के बारे में पूछते हैं तो एक बूढ़ी औरत उन्हें बताती है योनबो नूडल्स ओरिजिनल थे, लेकिन होनबो नूडल्स वाले ने मार्केटिंग से उनके सभी कस्टमर्स अपनी तरफ कर लिए। रात में जुनो उस शेफ का पीछा करता है जो योनबो रेस्टोरेंट के पास जाकर बिल्ली को खाना देता है। जुनो के पूछने पर शेफ बताता है कि मैं पहले योनबो शॉप में काम करता था। योनबो शॉप के मालिक एक माँ और बेटे थे और उन्होंने मुझे जॉब दी थी। इसी के साथ उन्होंने मुझे अपनी सीक्रेट रेसिपी सिखाई थी, लेकिन फिर मैं होनबो शॉप में चला गया और उसी रेसिपी की वजह से होनबो शॉप ने इतना बड़ा बिजनेस खड़ा कर लिया। शेफ आगे कहता है कि जाने से पहले योनबो शॉप के मालिक ने कहा था कि वो ऐसी जगह जाएगा जहां पहाड़ और नदियां होंगे। अब रात में सभी इस बारे में डिस्कस करते हैं। तभी यंगू को याद आता है कि उस योनबो शॉप के बाहर एक लेटर था, उसमें किसी नर्सिंग होम का एड्रेस था। अगले दिन जुनो और यंगू उसी नर्सिंग होम एड्रेस पर जाते हैं, जहां वो रिसेप्शनिस्ट को लेटर दिखाते हैं तो वो उन्हें बताती है इस आदमी की माँ हमारे नर्सिंग होम में रहती थी और हमने इस लेटर को उनकी विजिटिंग के लिए भेजा था। फिर जुनो उनसे मिलने के बाद कहता है, रिसेप्शनिस्ट बताती है कि उनकी माँ को डिमेंशिया की बीमारी थी, इसलिए उनके साथ नॉर्मल कॉन्वर्जेशन करना भी बहुत ही मुश्किल है। ये सारी बातें सुनकर दोनों उदास होकर वापस आ जाते हैं। तभी रास्ते में यंगू के पास जंग का कॉल आता है और वो इन्हें ये सब छोड़कर केस पर ध्यान देने के लिए कहता है। अगले सीन में हम देखते हैं कि ट्रायल में मॉन्क को बुलाया जाता है और वो बताता है कि हाईवे से बहुत सारे जानवरों का एक्सीडेंट होता है, इसलिए वो शुरुआत से ही इस हाईवे के खिलाफ था। जब उसने गवर्नमेंट से इस बात की कंप्लेंट की तो उन्होंने उसे एडवाइस दी कि अगर हम एंट्री फीस लेंगे तो उस जगह पर कम टूरिस्ट आएंगे, जिससे जानवरों के मरने का खतरा बच सकता है। फिर यंगू उनसे कहती है कि आपने पिछले साल एक बिलियन येन फी कलेक्ट की और गवर्नमेंट ने आपको 400 बिलियन येन मंदिर को मेंटेन करने के लिए दिए थे। अब यंगू जब मॉन्क से पूछती है आपने इतने सारे पैसे किस तरह से टेम्पल में इन्वेस्ट किए, तो मॉन्क कहता है कि ऐसा करना पॉसिबल नहीं है। अगले सीन में देखते हैं कि हॉस्पिटल में जंग की एक्स वाइफ सर्जरी की अपॉइंटमेंट लेट लेने की वजह से उस पर गुस्सा कर रही होती है। तभी वहां पर यंगू आ जाती है। फिर जंग किम को बाहर भेजकर यंगू से केस के बारे में डिस्कस करने लगता है। इस डिस्कशन के बाद जब यंगू बाहर आती है तो किम बताती है मैं जंग के साथ रहने पर भी अकेला महसूस करती थी और आज इतने सालों बाद भी जब मैं उनसे मिली तो वो मुझसे ज्यादा केस में इंटरेस्टेड है। वो बातें कर ही रही होती है तभी यंगू के पास उसके फादर का कॉल आता है और वो इस बार जुनो से मिलने के लिए कहता है। वो देखना चाहता है कि जुनो को यंगू का ध्यान है भी या नहीं, या उसका ख्याल रख भी पाएगा या नहीं। यंगू कहती है कि देखिए जुनो मुझे आपकी तरह खुश भी रखेगा और मेरा ध्यान भी रखेगा, लेकिन कमियां तो मुझ में है क्योंकि मैं किसी का भी ध्यान नहीं रख पाती। अगर जुनो मेरे साथ रहेगा वो अकेला महसूस करेगा। इतना कहकर यंगू बहुत ही रोने लग जाती है। अगले दिन यंगू जब जुनो के साथ डॉल्फिन देखने के लिए जाती है तो वो उसे कहती है हमें ब्रेकअप कर लेना चाहिए। जुनो कहता है डॉल्फिन नहीं देख पाई तो इसलिए तुम ऐसा कह रही हो क्या? निराश मत हो क्योंकि अभी डॉल्फिन हम काफी बार देख सकते हैं, क्योंकि मॉन्क ने कहा है जो सामने होता है हमेशा वही पूरा सच नहीं होता। अब ये सुनकर यंगू को केस का एक आइडिया आता है और वो यहाँ से जाने लगती है। तभी जुनो गुस्से में चिल्लाकर यंगू से कह देता है कि तुम ब्रेकअप करने की बात कैसी कर सकती हो, क्या मैं तुम्हारे लिए मजाक हूँ? यंगू फिर उसे सॉरी कहकर चले जाती है, जहाँ बेचारा जुनो रोता रह जाता है। अगले दिन कोर्ट में यंगू मॉन्क्स के ऊपर इल्जाम लगाते हुए कहती है ये लोग गवर्नमेंट प्रॉपर्टी यानी कि हाईवे को as a personal property use कर रहे हैं जो कि गलत है। हियरिंग के बाद यंगू जुनो के साथ ना बैठकर ग्यूरामी और हैरी की कार में बैठ जाती है। फिर रात में ड्रिंक करते हुए जुनो मिन्हू और सुयोन को ब्रेकअप के बारे में बताता है। उधर यंगू हैरी और गुरामी के साथ पब जाती है, जहां वो साइड में बैठे हुए कानों पर हेडफोन लगाकर सोचती रहती है। इसके बाद मिन्हू जुनो को घर लेके आता है। फिर बालकनी में आकर सुयोन मिन्हू को कहती है तुम अच्छा बनने की एक्टिंग क्यों कर रहे हो? मिन्हू कहता है तुम मुझसे बहुत सारी चीजें नोटिस करने लगी हो, कहीं तुम मुझे पसंद तो नहीं करती हो? सुयोन उसे कुछ भी नहीं कहती और दोनों एक दूसरे को बस देखने लग जाते हैं। तभी वहां पर यंगू, ग्यूरामी और हैरी भी आ जाते हैं। ग्यूरामी मिन्हू को बहुत ही पसंद करती है और जब वो मिन्हू को सुयोन के साथ देखती है तो समझ जाती है कि वो एक दूसरे को प्यार करते हैं, इसलिए बेचारी खुद उदास होकर चली जाती है। अगले दिन जुन्हो जंग को लेने के लिए हॉस्पिटल जाता है क्योंकि आज वो डिस्चार्ज होने वाला है। वहां जंग उसे अपने रिलेशनशिप का एग्जाम्पल देते हुए कहता है अगर तुम किसी से प्यार करते हो तो उसे कभी भी अपने दूर मत जाने देना। उधर रेस्टोरेंट में मिन्हू और सुयोन ऑकवर्ड सिचुएशन में फंस जाते हैं। तभी ग्यूरामी वहां पर आकर मिन्हू और अपने में से किसी एक को चुनने को कहती है, लेकिन हैरी उसे पकड़कर वहां से लेके जाता है। फिर जब सभी जीजू आइलैंड से अपने घर जा रहे होते हैं तो रास्ते में टोल बूथ को देखकर समझ जाते हैं कि वो ये केस जीत चुके हैं। इसके बाद सभी मॉन्क से मिलने के लिए मंदिर जाते हैं, जहां जंग उसे सॉरी कहता है क्योंकि फी न कलेक्ट करने से मंदिर को बहुत ही नुकसान होने वाला है। जंग उसे एडवाइस देता है कि मंदिर को सेल्फ फाउंडेशन बनाना बहुत अच्छा रहेगा और वो कहता है कि इसमें जो भी कार्रवाई होगी वो हैंडबा लॉ फर्म हैंडल कर लेगी। ये सुनकर मॉन्क खुश हो जाता है। फिर सभी मॉन्क के साथ लंच करने के लिए जाते हैं, जहां रास्ते में मॉन्क जंग को अपनी बीमारी के लिए एक प्रार्थना बताते हैं। इसके बाद यंग जंग ने जो काम किया होता है उसके लिए उसकी तारीफ करती है। वो जंग से कहती है आप बहुत ही अच्छे हैं और आपके इस काम को देखकर मेरे मन में आपकी वैल्यू और भी ज्यादा बढ़ गई। लंच करते समय जंग को मंदिर के नूडल्स बहुत ज्यादा पसंद आते हैं और यंगू को याद आता है कि ये मंदिर पहाड़ों और नदियों के बीच में है, इसलिए वो सभी दौड़ते हुए शेफ से मिलने के लिए किचन में जाते हैं, जहां उन्हें योनबो शॉप का मालिक मिलता है और वो बताता है कि होनबो ने मेरी रेसिपी के साथ मेरे कस्टमर भी चुरा लिए, इस वजह से मुझे अपनी दुकान बंद करनी पड़ी। सभी उसे समझाते हैं कि तुम कानून की मदद से होनबो से लड़कर अपना बिजनेस वापस ले सकते हो। वो आदमी उन्हें रास्ता दिखाने के लिए थैंक्स कहता है। फिर यंगू उसे जंग की बीमारी के बारे में बताकर कहती है तुम एक बार इनके फेवरेट नूडल्स बना लो। अब क्योंकि मंदिर में इस तरह के नूडल्स बनाना तो मना होता है, इसलिए वो आदमी उन सभी को लेकर अपने पुराने रेस्टोरेंट जाता है, जहाँ सभी नूडल्स को बहुत ज्यादा एंजॉय करके खाते हैं। जंग अपनी टीम को देखकर बहुत ज्यादा प्राउड फील करता है। इसके बाद सभी फ्लाइट में बैठकर वापस आने के लिए निकल जाते हैं। लास्ट सीन में देखते हैं कि हैन को न्यूज से पता चलता है कि टाइसुमी मिनिस्टर ऑफ जस्टिस के लिए खड़ी होने वाली है। इससे वो बहुत ही गुस्सा हो जाती है। फिर वो रिपोर्टर से मिलती है जो उसे बताता है कि टाइसुमी की बेटी का नाम है यंगहू और वो आपके ऑफिस में काम करती है। हैन कहती है मुझे पता है, और वो कहती है कि यंगू टाइसुमी की बेटी है। इस बात के ऊपर आर्टिकल तुम्हें टाइसुमी के मिनिस्टर ऑफ जस्टिस बनने से पहले पब्लिश करना होगा। रिपोर्टर उसकी बात मान जाता है। इसी के साथ ही एपिसोड खत्म होता है और आपसे गुजारिश है कि हमारे दूसरे चैनल Movies Weather को भी सपोर्ट कीजिए। वहां पर हम आपको फिल्म इंडस्ट्री से जुड़े काफी अच्छे कंटेंट देंगे। और अगर आपको ये सीरीज अच्छी लग रही हो, वीडियो अच्छी लगी हो, एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा हो, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, अपना ख्याल रखिए and finally thanks for watching.